अध्याय चार देख रहे हैं, वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। Globalisation and Indian economy, वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था के सवाल और जवाब देखेंगे। वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? अपने शब्दों से स्पष्ट कीजिए। वैश्वीकरण में विश्व आता है। जब विश्व ग्लोबल सब चीज़ें एक ग्लोब में, विश्व में एक परिवार की तरह हो जाती है, ट्रेड होता है, बातचीत होती है, आना जाना होता है, उसे हम और बगैर किसी दिक्कत के उसे हम वैश्वीकरण कहते हैं। तो वैश्वीकरण का अर्थ ऐसी व्यवस्था से है जिसमें किसी भी देश, चाहे ये देश यहाँ हो, दूसरा देश यहाँ हो, किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को विश्व की जो अन्य अर्थव्यवस्थाएँ हैं उनसे विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश के द्वारा जोड़ा जा सकता है। विदेशी व्यापार यानी इंटरनेशनल ट्रेड और विदेशी निवेश यानी बाहर पैसा लगाना, पूंजी लगाना किसी मैन्युफैक्चरिंग में, किसी उत्पादन में या किसी सर्विस में, सेवा में। तो वैश्वीकरण के कारण आज विश्व के जितने भी देश हैं, अलग-अलग देश हैं, विभिन्न देश हैं, उनके बीच वस्तुओं का, सामान का, सेवाओं का, सर्विसेज का, टेक्नोलॉजी का, प्रौद्योगिकी का, तकनीकी तकनीक का, साइंस का और श्रम का यानी कि लेबर का आदान प्रदान हो रहा है। और इस कार्य में जो एमएनसीज हैं, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ, इनकी बहुत बड़ी और महत्वपूर्ण भूमिका है और ये बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। जब वे अपनी इकाइयाँ, अपनी कंपनियाँ, अपनी इंडस्ट्रीज संसार के ग्लोब के, विश्व के अलग-अलग देशों में स्थापित करती हैं। भारत सरकार द्वारा विदेश व्यापार एवं विदेशी निवेश पर अवरोधक लगाने के क्या कारण थे? इन अवरोधकों को सरकार क्यों हटाना चाहती थी? अब आप अपने घर के सामने, अपने घर के सामने गेट क्यों लगाते हैं, उसमें ताला क्यों लगाते हैं? वो इसलिए लगाते हैं कि आप नहीं चाहते कि बाहर का कोई अननोन आदमी या ऐसा व्यक्ति या ऐसा जानवर आपके घर में आए जिनसे आपके घर को नुकसान हो। आपके घर वाले जैसे बच्चे हैं, वो जब बड़े हो जाएँगे तो वो अपनी सुरक्षा कर सकते हैं, लेकिन जब छोटे हैं तो आपको सेफ्टी रखनी पड़ेगी, आपको अवरोधक लगाने पड़ेंगे। यही बात है कि हिंदुस्तान के जो उत्पादन करने वाले लोग थे या इंडस्ट्रीज थी, उनको बाहर से प्रतिस्पर्धा ना करनी पड़े, अपने डेवलपमेंट वो ध्यान दे और देश के लोग उन्हीं का सामान खरीदें, इसलिए अवरोधक लगाए गए। तो स्वतंत्रता के बाद ये हुआ कि भारत सरकार ने जो विदेशी व्यापार है, यानी ट्रेड, दूसरे देशों से जो ट्रेड है, व्यापार है, सामान का आना जाना है और बाहर का पैसा यहाँ लगाना या यहाँ का पैसा बाहर लगाना, उस पर प्रतिबंध लगा रखा था। विदेशी प्रतिस्पर्धा कंपटीशन से देश के जो उत्पादक हैं, स्थानीय जो उत्पादक हैं, उनको संरक्षण प्रदान करने के लिए, उनको एक तरीके से बढ़ने की सुविधा देने के लिए ये बहुत ज़रूरी माना गया, अनिवार्य माना गया। 1950 एवं 60 के दशक में उद्योगों की भारत भारत में उद्योगों की स्थापना हुई और इस समय जो उद्योग थे, नवोदित थे, नए उद्योग थे, उनको आयात में प्रतिस्पर्धा करने की अनुमति नहीं दी गई, यानी कि बाहर से आयात नहीं होगा। इसलिए भारत में केवल जो ऐसी चीजें हैं, ऐसी वस्तुएँ हैं जो बहुत अनिवार्य हैं, अपरिहार्य हैं, जैसे मशीनरी, उर्वरक और पेट्रोलियम, इनके आयात की ही अनुमति उस समय दी गई। उसके बाद आया सन उन्नीस सौ इक्यानवे, इसमें आर्थिक नीति में परिवर्तन किए गए। सरकार अब ये निश्चित थी, सरकार को ये क्लियर हो गया था, निश्चय था कि भारतीय उत्पादकों को विश्व के उत्पादकों के साथ अब प्रतिस्पर्धा करनी चाहिए, क्योंकि वो तैयार हैं, जिससे देश के उत्पादकों में एक तो उनके प्रदर्शन में सुधार होगा, साथ में जो भी चीजें बन रही हैं उनकी गुणवत्ता या उनकी क्वालिटी में सुधार होगा। इसलिए विदेशी व्यापार एवं निवेश पर से जो रोक लगा रखी थी, अवरोधक लगा रखे थे, उनको काफी हद तक हटा दिया गया। इसका क्या अर्थ निकलता है कि वस्तुओं का सुगमता से आना जाना देश में, यानी सुगमता से आयात और निर्यात, आयात किया जा सकेगा, निर्यात किया जा सकेगा। बाहर की, विदेश की, विकसित देशों की कंपनियाँ यहाँ पर अपने कार्यालय खोल सकेगी, अपने कारखाने यहाँ पर लगा सकेंगी, स्थापित कर सकेंगी। तो सरकार, सरकार द्वारा, गवर्नमेंट द्वारा अवरोधकों और प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया को ही हम उदारीकरण कहते हैं, लिबरलाइजेशन कहते हैं। श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों को कैसे मदद करेगा? जो श्रम कानून है, यानी लेबर लॉ है, यानी कोई काम करता है तो उसके लिए क्या-क्या लॉज होने चाहिए, आठ घंटे से ज्यादा काम ना हो, जो कंडीशंस है काम करने की वो अनुकूल हो, इस तरीके की चीजें। तो श्रम कानूनों में जो लचीलापन है उससे कंपनियों को बहुत मदद मिलेगी या ये महत्वपूर्ण मदद देगा, क्योंकि श्रम कानूनों में अगर लचीलापन हो, थोड़ा सा थोड़ा सा उसको लिबरलाइज किया जाए, उससे बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ किसी भी देश में आके पैसा लगाएँगी, निवेश करेंगी, क्योंकि वो आती ही इसलिए हैं कि उनको सस्ता श्रम चाहिए, सस्ती लेबर चाहिए, जिससे नए उद्योग स्थापित होंगे, नए रोज़गार एम्प्लॉयमेंट बढ़ेंगे, सृजन होगा इनका, और साथ ही इन उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति करने वाली जो स्थानीय कंपनियाँ हैं, देश की कंपनियाँ हैं, उनके लेवल में भी इजाफा होगा, उनका विस्तार होगा, और साथ ही साथ जो उत्पादन प्रक्रिया है, मैन्युफैक्चरिंग है, विनिर्माण है, उसका आधुनिकीकरण होगा, एडवांसमेंट होगा। ये कहें कि जो उस समय की मॉडर्न चीजें हैं उस हिसाब से चीजें आगे बढ़ेंगी। श्रम कानूनों में लचीलेपन के बाद बहुत सारी कंपनियों को लाभ हुआ है। इन कंपनियों ने अपने उत्पाद या उत्पादक मानकों को, या ये कहें कि अपने गुणवत्ता को और ऊँचा उठाया है, क्योंकि अब प्रतिस्पर्धा का जमाना आ गया जब बाहर की कंपनियाँ आपके साथ बेच रही हैं। कुछ ने विदेशी कंपनियों के साथ सहयोग किया सफलतापूर्वक और उससे भी उनको लाभ मिला, और जितना लाभ कंपनियों को मिलेगा, जितना लाभ लाभ इन इंडस्ट्रीज को मिलेगा, उतना ही लाभ देश को मिलेगा, देश की इकोनॉमी को मिलेगा। दूसरे देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ किस प्रकार उत्पादन पर नियंत्रण स्थापित करती हैं? बहुराष्ट्रीय कंपनी का मतलब होता है या एमएनसीज का मतलब होता है मल्टीनेशनल कंपनी का, कि वो अपने देश के अलावा दूसरे देशों में भी जाकर कारखाने स्थापित करती हैं या फिर अपने उद्योग लगाती हैं या फिर अपनी सर्विसेज देती हैं। तो वहाँ पर जाके प्रॉपर उत्पादन, मैन्युफैक्चरिंग या सेवाएँ हो रही होती है, ऐसा नहीं कि यहाँ से जा रही होती। बाकायदा यहाँ पर कार्यालय स्थापित किया जाता है, यहाँ पर लोगों के साथ या लोगों को रोजगार में रखा जाता है और यहाँ पर उत्पादन किया जाता है। तो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ वो कंपनियाँ होती हैं जो एक या एक से अधिक देशों में उत्पादन करती हैं और उन पर नियंत्रण भी रखती हैं और साथ में उनका उस पर आधिपत्य होता है या स्वामित्व रखती हैं। ये कंपनियाँ उन देशों में अपने कारखाने लगाती हैं, स्थापित करती हैं, जहाँ उन्हें एक तो सस्ता श्रम मिले, सस्ता लेबर मिले, यानी जो आदमियों को वो काम पे रख रहे हैं वो उनको कम पैसा देना पड़े और साथ में अच्छे साधन संसाधन भी मिले, जहाँ सरकारी नीतियाँ भी उनके अनुकूल हों, सरकारी नीतियों में ज्यादा अवरोधक ना हो। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ इन देशों की स्थानीय कंपनियों के साथ मिलकर संयुक्त रूप में, कलेक्टिव रूप से उत्पादन करती हैं, लेकिन अधिकांशतः ज्यादातर बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ स्थानीय कंपनियों को, जो अच्छी कंपनियाँ हैं, उनको खरीद लेती हैं। They buy them, they purchase them, ताकि उत्पादन और बढ़ सके, उनका प्रसार हो। जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे, एक उदाहरण के तौर पे देखा जाए तो एक अमेरिकी कंपनी है जो, जिसका नाम है कारगिल फूड्स। उन्होंने क्या किया, भारत भारत की एक कंपनी है जिसका नाम है परख फूड्स, इसको खरीद लिया। अब बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ इस तरीके से उत्पादन को नियंत्रित करती हैं क्योंकि परख फूड्स का अपने आप पहले ही तंत्र था इस देश में तो उस तंत्र का ये इस्तेमाल करके आराम से अपनी चीज़ों को बना के बेच सकती है। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ एक अन्य तरीके से भी उत्पादन नियंत्रण रखती हैं, नियंत्रित करती हैं। विकसित देशों में जो बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ हैं, वो छोटे उत्पादक जो होते हैं, छोटी इंडस्ट्रीज़ हैं, उनको अपना सामान बनाने के लिए कहती हैं। जैसे वस्त्र हो गया, जूते चप्पल हो गया, खेल, ये ऐसे उद्योग हैं जिस, जिन पर या जिनका विश्व भर में बड़ी संख्या में छोटे उत्पादकों द्वारा उत्पादन किया जाता है। जब ये सामान बन जाता है तो ये बड़ी कंपनियाँ अपना ब्रांड नेम लगा के, क्योंकि ये मानी हुई कंपनियाँ हैं, अपना ब्रांड नेम लगा के उस गुणवत्ता को चेक करके इसको ग्राहकों को बेचती हैं। विकसित देश विकासशील देशों से उनके व्यापार और निवेश का उदारीकरण क्यों चाहते हैं? क्या आप मानते हैं कि विकासशील देशों को भी बदले में ऐसी मांग करनी चाहिए? WTO world trade organisation, इसकी शुरुआत की थी विकसित देशों ने। और इसका काम यह है कि जितने भी विकासशील देश हैं, उनकी नीतियों को उदार किया जाए ताकि वहाँ पर ट्रेड हो सके, व्यापार हो सके, आयात निर्यात हो सके। तो विकसित देश विकासशील देशों से उनके व्यापार और निवेश का उदारीकरण चाहते हैं चाहते हैं कि उनकी नीतियाँ लचीली हों। इनका मानना है कि विदेश व्यापार और विदेशी निवेश पर जितने भी अवरोधक लगाती हैं, कोई कोई देश लगाता है, कोई देश, वो हानिकारक होता है किसी ट्रेड के लिए, व्यापार के लिए। इसीलिए ये जो अवरोधक है उनको हटाना चाहिए। देशों के बीच बहुत फ्री ट्रेड या मुक्त व्यापार होना चाहिए। विश्व से या विश्व के सभी देशों को अपनी नीतियाँ उदार बनानी चाहिए, लचीली बनाना चाहिए। तो जैसे मैंने बताया कि विकसित देशों की पहल पर विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ ये बनाया गया था, जिसका काम या ये कहें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को या उससे संबंधित जितने नियम हैं उनका उनको उनका क्रियान्वयन करना, उनको लागू करना, ये डब्ल्यूटीओ का काम था। तो विश्व व्यापार संगठन के नियमों के कारण विकासशील देश व्यापार अवरोधकों को हटाने के लिए बाध्य हुए, विवश हुए, जबकि विकसित देशों ने कुछ अलग ढंग से, अनुचित ढंग से व्यापार अवरोधकों को बरकरार रखा अपने देश में। तो विकासशील देश समय समय पर इन विकसित देशों से सवाल पूछते हैं, पूछ सकते हैं कि उन्होंने विश्व व्यापार संगठनों के नियमों को ताक पर रखकर अपने देश के जो अवरोधक हैं वो क्यों बना रखे हैं, यानी कि विकसित देश आप लोगों ने अवरोधक अभी तक क्यों लगा रखे हैं? आप हमारे यहाँ ट्रेड करना चाहते हैं, हमसे हमसे अवरोधक हटा लिया आपने या हमारी नीतियों को लचीला करने पर बाध्य किया, लेकिन आप हमें अप, अपने यहाँ बहुत आसानी से व्यापार नहीं करने देते। क्या यह मुक्त और न्याय संगत है? यदि विकासशील देश विश्व व्यापार संगठनों के नियमों को मानकर ये जो भी अवरोधक विकसित देशों में लगे हुए हैं उनको हटा रहे हैं या हटा लें, तो विकसित देशों को भी अवरोधकों को हटाना होगा अगर विकासशील देश ये काम कर रहे हैं।
वैश्वीकरण का प्रभाव एक समान नहीं है। इस कथन की अपने शब्दों में व्याख्या कीजिए। Globalisation का हर जगह, हर या कहीं हर तबके में एक समान इसका प्रभाव नहीं है। तो जितने देशों के हम बारे में बात करते हैं अलग अलग देशों के बीच जो संबंध है, परस्पर संबंध और तीव्र एकीकरण यानी कि इंटीग्रेशन, इसी की प्रक्रिया को हम वैश्वीकरण कहते हैं। वैश्वीकरण का विश्व के सभी देशों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा, किंतु ये प्रभाव एक समान नहीं है। स्थानीय और विदेशी उत्पादकों के बीच जो प्रतिस्पर्धा है, उसमें धनी वर्ग को ज़्यादा या कहें धनी वर्ग के जो उपभोक्ता हैं, कंज्यूमर हैं, उनको बड़ा लाभ हुआ। ये जो उपभोक्ता है, उनके समक्ष पहले से ज़्यादा विकल्प आ गए, ऑप्शंस आ गए, और वे अनेक बहुत सारे जो उत्पाद है, उनकी उत्कृष्टता यानी अच्छाई, गुणवत्ता, क्वालिटी और उनकी कम कीमत से लाभान्वित हो रहे हैं। इस उदाहरण स्वरूप या कहीं परिणामतः मैं आपको ये बताऊँ कि ये लोग पहले की अपेक्षा एक अच्छा जीवन जी रहे जी रहे हैं, क्योंकि ऑप्शन ज़्यादा आ गए, चीज़ें खरीदने में आसान हो गई। तो वैश्वीकरण से बड़ी संख्या में जो छोटे उत्पादक हैं, जो कर्मचारी हैं, उनको कई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। बैटरी, प्लास्टिक, खिलौने, टायर, डेयरी उत्पाद, खाद्य तेल, ये जो उद्योग है, ये कुछ उदाहरण है जहाँ प्रतिस्पर्धा, कंपटीशन के कारण जो छोटे निर्माता है वो नहीं टिक पा रहे हैं। कई इकाइयाँ बंद हो रही हैं, जिसके चलते अनेक श्रमिक बेरोजगार हो रहे हैं। वैश्वीकरण, Globalisation और जो कंपटीशन है प्रतिस्पर्धा के दबाव में, ये श्रमिक उनके जीवन में बहुत ज़्यादा उनका व्यापक रूप से प्रभाव पड़ रहा है, गंभीर प्रभाव पड़ रहा है। बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण श्रमिकों को रोजगार बहुत लंबा या कहें लंबे समय के लिए सुनिश्चित सुनिश्चित नहीं रहता। कभी वो नौकरी पे हैं, कभी नहीं है। वैश्वीकरण के कारण मिले लाभ में श्रमिकों को न्याय संगत यानी कि कानून, ये इसे कहें कि जस्टिफाइड हिस्सा नहीं मिलता। ये सभी प्रमाण संकेत हमको करते हैं कि विश्व, जो विश्व या वैश्वीकरण है, सभी के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद नहीं रहा है। सबके लिए एक तबका आप कह सकते हैं, लेकिन किसी के लिए नुकसानदेह भी रहा है। शिक्षित, कुशल और जो संपन्न लोग हैं, उन्होंने वैश्वीकरण से जो उनको अवसर मिले, उनका भरपूर सर्वोत्तम उपयोग किया। दूसरी ओर अनेक लोगों को लाभ से हिस्सा नहीं मिला। व्यापार और निवेश नीतियों का उदारीकरण वैश्वीकरण प्रक्रिया में कैसे सहायता पहुंचाती है? तो सरकार द्वारा व्यापार पे जो अवरोधक रुकावटें या प्रतिबंध हैं, उनको हटाने की प्रक्रिया को ही हम उदारीकरण या लिबरलाइजेशन कहते हैं इकोनॉमी का।
सरकार व्यापार अवरोधक का प्रयोग विदेश व्यापार में जो वृद्धि है, अगर विदेशी व्यापार बहुत ज़्यादा हो रहा है या बहुत कम हो रहा है, इसके लिए वृद्धि या कटौती के लिए कर सकती है। सरकार द्वारा जो उदारीकरण है करने के या करने से वस्तुओं का आयात निर्यात सुगमता से बहुत आसानी से किया जा सकेगा और विदेशी कंपनियाँ अब यहाँ पर आकर, देश में आकर, दूसरे देश में जाकर कार्यालय और कारखाने खोल सकेंगी। व्यापार के उदारीकरण से व्यवसायियों को मुक्त रूप से निर्णय लेने का या डिसीज़न लेने का अवसर मिलेगा, उनको अनुमति मिल जाती है। अब सरकार के पास हर चीज़ के लिए जाना, हर निर्णय के लिए उनकी हस्ताक्षर लेना ये ज़रूरी नहीं रह गया है। क्या आयात करना है, क्या निर्यात करना है, वो अपनी सोच पे, अपने डिसीज़न पे करेंगे। विश्व के सभी देशों को अपनी नीतियाँ उदार बनानी चाहिए, बनानी होंगी, ताकि जो वैश्वीकरण है, क्योंकि वैश्वीकरण के बहुत सारे फ़ायदे हैं, उनको बढ़ावा मिलेगा। विदेश व्यापार विभिन्न देशों के बाजारों के एकीकरण में किस प्रकार मदद करता है? यहाँ दिए गए उदाहरण से भिन्न उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। तो विदेशी व्यापार यानी फॉरेन ट्रेड एक दूसरे देशों के बीच में जो ट्रेड होता है, वो विभिन्न बाजारों के, विभिन्न देशों के बाजारों के एकीकरण, इंटीग्रेशन एक साथ आने में बहुत हद तक इस प्रकार से मदद करता है कि विदेशी व्यापार के कारण जो घरेलू उत्पादक है, जो स्थानीय उत्पादक है, उनको अन्य देशों के बाजारों में जाने का, अपना सामान पहुँचाने का, ट्रेड करने का अवसर मिलता है। इससे उत्पादक अपने देश के बाजारों के साथ साथ विश्व के जो बाज़ार हैं उनके साथ भी प्रतियोगिता कर सकते हैं। साथ में ग्राहकों को विदेशी व्यापार के कारण बहुत ज़्यादा लाभ होता है, क्योंकि चीज़ें, ऑप्शंस, विकल्प बहुत ज़्यादा उनके पास बढ़ जाते हैं और जितनी प्रतिस्पर्धा होगी उतना रेट कम होगा सामान का। अब उन्हें विभिन्न प्रकार की चीज़ें अपने देश में ही उपलब्ध होने लगती हैं और उचित दाम पे उपलब्ध हो जाती हैं। जैसे भारतीय कंप्यूटर बाज़ार में विदेशी कंपनियों के प्रवेश से भारतीय और विदेशी कंपनियों में ज़बरदस्त प्रतिस्पर्धा हुई और यदि विदेशी कंपनियों के कंप्यूटर बेहतर साबित होंगे तो भारतीय उपभोक्ता के सामने अधिक उपलब्ध होंगे। डेल, एचपी, अगर आप देखें एप्पल, अगर ये आते हैं तो लोग इसकी तरफ़ जाएँगे। अगर आप जेनिथ की बात करें, विप्रो की बात करें या कोई ऐसा जो हिंदुस्तान बनाता है, अगर वो उनकी क्वालिटी नहीं मैच कर पाएगा तो लोग किसके पास जाएँगे? तो लोगों के पास ऑप्शन अवेलेबल है। भारतीय कंपनियाँ, भारतीय जो व्यापार है या जो विनिर्माण है, वो भी अपनी हानि को कम करने के लिए उत्पाद की, प्रोडक्ट की गुणवत्ता बढ़ाएँगे, क्वालिटी बढ़ाएँगे और उनकी कीमतें कम करनी होगी उन्हें, अन्यथा वो अपने आप प्रतियोगिता से बाहर हो जाएँगे।
वैश्वीकरण भविष्य में जारी रहेगा। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि आज से 20 वर्ष बाद विश्व कैसा होगा? अपने उत्तर का कारण दीजिए। तो आप ये कह सकते हैं कि 20 वर्ष बाद वैश्वीकरण न केवल जारी रहेगा, बल्कि बहुत ऊँचे स्तर पर अपने चरम पर होगा। विश्व के जो अलग अलग देश हैं, विभिन्न देश की अर्थव्यवस्थाएँ एक दूसरे से अभी भी जुड़ी हैं, तब भी जुड़ी रहेंगी। उनमें वस्तुओं का, सेवाओं का, तकनीक का, श्रमिकों का ये आदान प्रदान होगा, बहुत ज़्यादा होगा और बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ अलग अलग देशों में ज़्यादा से ज़्यादा निवेश करेंगी। विदेशी व्यापार का बहुत बड़ा हिस्सा, अधिकांश हिस्सा या हिस्से पर बहुराष्ट्रीय कंपनियों का नियंत्रण होगा और इससे लोगों को फ़ायदा होता है, रोज़गार मिलता है, उस कंपनी की इकोनॉमी बढ़ती है। तो इस अवस्था में वैश्वीकरण के कारण व्यापार और जो निवेश है उसके क्षेत्र में विभिन्न देशों में जो एकीकरण है, साथ आने की भावना, एकीकरण, इंटीग्रेशन में वृद्धि होगी। एक देश की तकनीक, पूंजी और श्रम दूसरे देश के काम आने लगेंगे और इससे केवल एक देश की अर्थव्यवस्था नहीं, पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था का विकास होगा। मान लीजिए कि आप दो लोगों को तर्क करते हुए पाते हैं। एक साहब कहते हैं कि वैश्वीकरण ने हमारे देश के विकास को क्षति पहुंचाई है। दूसरे साहब ये कहते हैं कि वैश्वीकरण ने भारत की विकास में सहायता की है। इन लोगों को आप कैसे जवाब देंगे? तो वैश्वीकरण का भारतीय अर्थव्यवस्था पे जैसे हमने देखा बड़ा गहरा प्रभाव हुआ है। अब ये सकारात्मक भी है और नकारात्मक भी है, पॉजिटिव भी है, नेगेटिव भी है। इसलिए कुछ लोग मानते हैं कि वैश्वीकरण ने भारत के विकास में मदद पहुंचाई है, लेकिन कुछ ये कहते हैं कि विकास को क्षति हुई है। तो आप ये कह सकते हैं कि मेरे विचार में वैश्विक या वैश्वीकरण से भारतीय अर्थव्यवस्था में विकास हुआ है। लोगों को कई नई एकदम लेटेस्ट उन्नत तकनीकी वस्तुएँ और बेहतर रोज़गार के अवसर मिले हैं। लोगों के जीवन में, जीवन स्तर में जो उनका एक लेवल है जीने का, उसमें सुधार हुआ है। किंतु ये विकास असमान रहा है क्योंकि जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं, शिक्षित धनी उत्पादक, धनी उपभोक्ता, उनको तो लाभ मिला है, लेकिन जो छोटे उद्योगपति हैं, जैसे हमने एग्जाम्पल देखा सुशीला जैसे श्रमिक, और जो विकासशील देशों को नुकसान हुआ है। वैश्वीकरण के कारण बढ़ती प्रतिस्पर्धा ने भारत में जो लघु छोटे एमएसएमई, जो लघु और कुटीर उद्योग हैं, उनको ऑलमोस्ट खत्म कर दिया है। श्रम कानूनों में वैश्वीकरण के कारण बहुत लचीलापन आ गया है, जिससे लोगों का रोज़गार अनिश्चित हो गया है। कभी भी उनको नौकरी से विदा किया कर दिया जाता है। अब जबकि वैश्वीकरण अनिवार्य विकल्प है, इसके बगैर काम नहीं चलेगा, तो सरकार द्वारा वैश्वीकरण को अधिक न्याय संगत और सर्वव्यापी बनाना ज़रूरी है। जस्टिफाइड जस्टिस होनी चाहिए इसमें।
ताकि इसका लाभ सभी लोगों को मिले, सीमित ना रहे, कुछ ही लोगों को ना मिले। सरकार को छोटे उद्योगपतियों को सस्ते दामों पर ऋण देना चाहिए, बेहतर बिजली की सुविधाएँ देनी चाहिए, ताकि वो प्रतिस्पर्धा में, कंपटीशन में बरकरार रहें, प्रतिस्पर्धा के योग्य बने। विकासशील देशों को विकसित देशों पर अपने व्यापार और निवेश का उदारीकरण करने के लिए भी दबाव डालना चाहिए। अगला सवाल है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। दो दशक पहले की तुलना में भारतीय खरीदारों के पास वस्तुओं के अधिक विकल्प हैं। यह यहाँ पर आएगा वैश्वीकरण। यह वैश्वीकरण की प्रक्रिया से नजदीक से जुड़ा हुआ है। अनेक दूसरे देशों में उत्पादित वस्तुओं को भारत के बाजारों में बेचा जा रहा है। इसका अर्थ है कि अन्य देशों के साथ यहाँ होगा विदेशी व्यापार। विदेशी व्यापार। व्यापार बढ़ रहा है। इससे भी आगे भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा उत्पादित ब्रांडों की बढ़ती संख्या हम बाजारों में देखते हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ भारत में निवेश कर रही हैं क्योंकि क्योंकि यहाँ उन्हें उचित परिस्थितियाँ मिल रही हैं, जैसे बड़ा बाजार, सस्ते श्रमिक आदि। जबकि बाजार में उपभोक्ताओं के लिए अधिक विकल्प इसलिए बढ़ते निर्यात और उदारीकरण के प्रभाव का अर्थ है। उत्पादों के बीच अधिकतम प्रतिस्पर्धा। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। सुमेल करेंगे। अब देखिए, बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ छोटे उत्पादकों से सस्ते दरों में कपड़ा, जूते, चप्पल, खेल के सामान नियमन के लिए किया जाता है, ये कहें बनवाती। आयात पर कर और कोटा का उपयोग व्यापार, ये जुड़ेगा आपके व्यापार अवरोधक। अगर टैक्स लगाया जाएगा या कोटा की भाई इतना ही जा सकता है, इतना ही आ सकता है, तो इसे अवरोधक कहेंगे। विदेशों में निवेश करने वाली भारतीय कंपनियाँ, तो ग को मिला देंगे हम टाटा मोटर्स, इंफोसिस, रैनबैक्सी। आईटी ने सेवाओं के उत्पादन के प्रसार में सहायता की है। घ को मिला देंगे हम कॉल सेंटर, बीपीओ। अनेक बहुराष्ट्रीय कंपनियों के या ने उत्पादन करने के लिए निवेश किया है, तो एक बचता है, इसको मिला देंगे मोटर गाड़ियाँ पर खरीदती है। सही विकल्प हम चुनेंगे। वैश्वीकरण के विगत दो दशकों में द्रुत आवागमन देखा गया है। उत्तर है इसका देशों में या देशों के बीच में वस्तुओं, सेवाओं और लोगों का, चाहे सामान आ जा रहा है, सर्विसेज़ दी जा रही है यहाँ से वहाँ, या लोग आ जा रहे हों। विश्व के देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा निवेश का सबसे अधिक सामान्य मार्ग है क्या? खरीद लीजिए। तो आ का उत्तर है स्थानीय स्थानीय या लोकल कंपनियों को खरीद लेना, जैसे कारगिल फ़ूड ने परख फूड्स को खरीद लिया। वैश्वीकरण ने जीवन स्तर के सुधार में सहायता पहुंचाई है। विकसित देशों के लोगों को या के, बाकी थोड़ा सा कम सुधार हुआ है। कुछ ब्रांडेड उत्पादों को लीजिए जिनका हम रोजाना इस्तेमाल करते हैं, साबुन, टूथपेस्ट, कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक वस्तुएँ। जाँच कीजिए कि इनमें से कौन-कौन बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा उत्पादित है। तो ये अपना थोड़ा सा एक बड़ा पर्सनल हो गया एक किसी भी विद्यार्थी के लिए। तो वे समाचार पत्र, मैं आपको एक एग्जांपल दे सकता हूँ कि चित्र, टेलीविज़न, इंटरनेट, इससे थोड़ा सा लाभ उठा सकते हैं कि आप जो यूज़ कर रहे हैं उसमें कौन सा ब्रांडेड है। जैसे आप साबुन कहें, अगर डव का साबुन यूज़ करते हैं तो वो ब्रांडेड है, और अगर आप लोकल इस्तेमाल करते हैं तो वो लोकल हो जाएगा। टूथपेस्ट अगर आप लोकल इस्तेमाल करते हैं या फिर आप किसी कोलगेट का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे कपड़े हो गए, घरेलू कपड़े इस्तेमाल करते हैं स्थानीय बने हुए, या आप लेवाइस के या एडिडास, नाइकी के पहनते हैं, ऐसी इलेक्ट्रॉनिक वस्तुएँ हैं, तो इसका उत्तर आप खुद दीजिएगा। अपनी पसंद के किसी भी भारतीय उद्योग या सेवा को लीजिए। उद्योग के निम्नलिखित पहलुओं पर लोगों के साक्षात्कारों, समाचार पत्रों एवं पत्रिकाओं की कतरनों, पुस्तकों, दूरदर्शन और इंटरनेट की जानकारियाँ और फोटो संकलित कीजिए। ये आप इसमें कोई भी उद्योग ले सकते हैं, जैसे आईटी इंडस्ट्री ले सकते हैं आप, सूचना और प्रौद्योगिकी उद्योग, और उससे फिर आप ये सब चीज़ें बना सकते हैं। तो ये सवाल जवाब हुए इस चैप्टर के। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।